Hello everyone, welcome to join Indian airforce classes. तो फ्रेंड्स, अभी रिसेंटली में coast guard के एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो मैंने सोचा है कि coast guard के लिए कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन लाए जाएं और coast guard में पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे जीएस से रिलेटेड, ठीक है। और पांच में से पांच क्लियर करने की गारंटी मैं देता हूं, ठीक है। इस चैनल पर आप बने रहिए और जितनी भी वीडियो मैं अपलोड करूं उन वीडियो को देखिए, आपका पेपर जो है उन्हीं वीडियो से फंसेगा, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, सरदार सरोवर बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया? ठीक है, सरदार सरोवर बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नर्मदा नदी पर, ठीक है। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध का निर्माण किया गया, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस पे अगले वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आप लोग ये बताइए कि दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? ठीक है, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में जनगणना सामान्यतः कितने वर्षों के समय अंतराल पर की जाती है? भारत में जनगणना सामान्यतः कितने वर्षों के अंतराल पर की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्यारह वर्षों के समय अंतराल पर, ठीक है। भारत में जो जनगणना होती है वो ग्यारह वर्षों के अंतराल पर की जाती है। अभी जैसे मान लो आज जनगणना हो गई तो आज के ग्यारह साल बाद, ठीक है, ग्यारह वर्ष बाद जनगणना होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर ने किस सन में भारत पर आक्रमण किया था? सिकंदर ने किस सन में भारत पर आक्रमण किया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में, ठीक है। तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में। और मैं फ्रेंड्स बता दूं, जितनी आपने अभी तक क्वेश्चन नहीं पढ़े होंगे उतने क्वेश्चन मैं आप इस वीडियो में डाल दूंगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप ज़रूर वॉच करिएगा इस वीडियो को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डायनेमो सिद्धांत किस नियम पर आधारित है? डायनेमो का सिद्धांत किस नियम पर आधारित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फैराडे के नियम पर, ठीक है। डायनेमो का सिद्धांत जो है वो फैराडे के नियम पर आधारित है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी की भूपर्पटी में सर्वाधिक उपलब्ध अधातु है। पृथ्वी की भूपर्पटी में सर्वाधिक उपलब्ध अधातु है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सिलिकॉन, ठीक है, सिलिकॉन। तो अधातु जो है वो है सिलिकॉन, भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मांसपेशियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मायोसिन नामक अम्ल, ठीक है, मायोसिन नामक अम्ल पाया जाता है, ठीक है, मायोसिन नामक अम्ल मांसपेशियों में पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे हल्का पदार्थ है, सबसे हल्का पदार्थ है। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लिथियम, ठीक है, सबसे हल्का पदार्थ है लिथियम, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कर मत दो, यह कथन किसने कहा है? तो यह कहा किसने है? तो यह कहा है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है, कर मत दो यह कथन कहा है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नींद का अध्ययन क्या कहलाता है? नींद का अध्ययन क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है फ्रेंड्स हिप्नोलॉजी, ठीक है, क्या कहलाता है? हिप्नोलॉजी, हिप्नोलॉजी कहलाता है नींद का अध्ययन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पुस्तक गबन के लेखक कौन हैं? पुस्तक गबन के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मुंशी प्रेमचंद, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद पुस्तक गबन के लेखक हैं, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद ने गबन पुस्तक रचित की है, लिखी है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, काम के बदले अनाज यह कार्यक्रम किस सन में लागू किया गया? काम के बदले अनाज यह कार्यक्रम किस सन में लागू किया गया? तो यह किया गया आपका सतहत्तर से अठहत्तर के बीच में, ठीक है, उन्नीस सौ सतहत्तर से अठहत्तर के बीच में किया गया। अगर काम करोगे तभी आपको अनाज मिलेगा, ठीक है, अब जब काम करोगे तो आपको धन मिलेगा और धन से आप लोग अनाज को लेंगे, खरीदेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवन पॉइंट फोर, ठीक है, मानव रक्त का पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा गया है, एयरफोर्स के एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, एयरफोर्स के एग्जाम में पूछा गया है, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोकटक झील जो है वो है आपकी मणिपुर राज्य में स्थित, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस सन में हुई थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस सन में हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में, ठीक है, अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ पर स्थित है? ठीक है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ पर स्थित है? मैंने इस संस्थान पर भी वीडियो डाली है, आप प्लेलिस्ट चेक करिएगा, उसमें भी इस, इस प्रकार की वीडियो डली हुई है। सिर्फ टू सिर्फ पोषण संस्थान, मतलब ये नहीं कि पोषण संस्थान, जितने भी संस्थान हैं, अनुसंधान केंद्र हैं, उनकी सभी वीडियो मैंने डाली हैं, तो आप वॉच करिएगा प्लेलिस्ट में जाके, अच्छी अच्छी वीडियो मैंने डाल चुके हैं और कुछ प्रैक्टिस सेट भी हैं, कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन भी हैं, ठीक है। तो राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है आपका हैदराबाद में, ठीक है, हैदराबाद में स्थित है राष्ट्रीय पोषण संस्थान। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है पंद्रह अक्टूबर, सेकंड ऑप्शन है सोलह अक्टूबर, थर्ड ऑप्शन इक्कीस मार्च, फोर्थ ऑप्शन है दो जनवरी को। ठीक है, तो विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोलह अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कम आबादी वाला राज्य कौन है? भारत में सबसे कम आबादी वाला राज्य कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्किम। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन कुछ महानुभूति गोवा को करेंगे। फ्रेंड्स मैं बता दूं आपको, गोवा जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे सबसे छोटा राज्य है और जो जनसंख्या की आबादी, आबादी के क्षेत्र में आबादी जो सबसे कम आबादी वाला राज्य है वो है आपका सिक्किम। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, धुआंधार झरना किस नदी के किनारे स्थित है? धुआंधार झरना किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी पर। ठीक है, धुआंधार झरना जो है वो नर्मदा नदी पर स्थित है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, सेना चिकित्सक सेना चिकित्सक विज्ञान महाविद्यालय की स्थापना किस शहर में की गई? ठीक है, जहाँ पर सेना जो सेना जो सैनिक होते हैं उनका इलाज किया जाता है, उन्हें पढ़ाने के लिए एक विद्यालय बनाया गया, महाविद्यालय, इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पुणे में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पुणे में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है आपका, पानी में हवा के बुलबुले किसके कारण चमकते हैं? पानी में हवा के बुलबुले किसके कारण चमकते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। ठीक है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण पानी में हवा के बुलबुले चमकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करिएगा। ठीक है, चलिए करते हैं वीडियो का एंड। एंड जय हिंद।